Hey guys, welcome back to my YouTube channel तो friends, मेरी बहुत महनत के बाद आज मुझे ये एक्सेंस का जो है कोड मिल पाया है तकरीबन 26-27 दिन हो गए मुझे से अपलाई किये हुए और ये तकरीबन इतने ही दिन बाद आया है मेरे पास में तो मैं इस कोड आज दिखाऊंगे आपको उपन करके कि इसके अंदर होता क्या क्या है और किस तरह इसको अपने YouTube में डाल सकते है ये कोड जब तक आप नहीं डालेंगे आप अपनी पेमेंट YouTube से नहीं निकलवा सकते है तो इस कोड का डालना mandatory होता है तो इस first of all इसके यहाँ पर यह इन्होंने edges दियो होते है जहाँ पर लिखा भी होता है remove side edges first तो first of all हमें यह edges हमें हटाने होते हैं यहाँ से आपका कुछ इस तरह का जो letter होता है यह open होता है इस तरह का फुश लेटर है यह आपका होता है जिसमें आपका यह पिन लिखा होता है मेरा यह पिन है तो इस पिन को मुझे अपने एड्सेंस के पोर्टल पर डालना होगा तो फैंस यह पिन मैं आपको दिखाती हूं कि यह इस पिन को आप किस तरह से अपने लैप्टॉप मे या फिर mobile में डाल सकते हैं अपने AdSense account को login करके तो इसके लिए चलते हैं अपनी laptop की screen पर तो guys यहाँ पर हम आ गए हैं अपनी laptop की screen पर और मैं यहाँ पर आपको दिखाती हूँ कि मैंने Google AdSense का portal open करा हुआ है और यहाँ पर आपको to do में एक pop-up मिल जाता है verify your billing address इसका मतलब भी होता है कि आपके billing address पे जो भी AdSense का pin आ रखा होता है उससे आपको verify करना होता है तो simply आप जाएं यहाँ पर verify वाली option पे आप click करेंगे और यहाँ पर आपको अपना pin डालना है जो कि मैंने आपको इससे पहले वाली clip में दिखाया था जो pin आपको मिला है आपको six digit का वो pin आपको यहाँ पर डालना है तो हम डाल देते हैं यह pin डालने के लिए आपको सिर्फ three attempts मिलते हैं इन तीन attempts में आपको करना है सही pin डालना है और try करें कि आप जो भी pin डालें वो ठीक से देखकर डालें ताकि आपका एक ही attempt में सही pin हो जाए और फिर आपको यह pin डालने के बाद आपको यहां से submit कर देना है अब आप देख सकते हैं your billing address has been verified आपका जो address है वो verify हो चुका है second step में आपको क्या करना है payments वाले option पर जाना है यहां पर जाने के बाद आपको add payment method पर click करना है और उसके बाद आपको यहां पर अपने bank account की details डालनी है और आपको यहां पर वो वाला bank add करना है जिसमें आपको अपने YouTube की income चाहिए होगी तो आपको यहाँ पर वो वाला bank आपको add करना है add करने के बाद आपको यहाँ से इसको save कर देना है तो फ्रेंट से ही ताज की वीडियो में वीडियो कैसे लेगी हमें कमेंट सेक्ट्चर में जरूर बताएं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए फ्रेंट से अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तक तक के लिए bye bye take care